आप जैसे रेवेन्यू जनरेट कर पाएंगे। तो ऐड एक जैसे वन टाइप ऑफ स्मॉल जैसे एक प्लेटफॉर्म है, उसके माध्यम से भी आप यहाँ पे रेवेन्यू जनरेट कर पाएंगे। नेक्स्ट क्या है दोस्तों Jaa Lifestyle? Jaa Lifestyle एक स्टार्टअप कंपनी है। तो यहाँ पे एक आपको फाइव पॉइंट्स क्लियर करूंगा। स्टार्टअप कंपनी, स्टार्टअप कंपनी यानी जो अभी शुरू हुई, जो जीरो से स्टार्ट होती है, उसको कहेंगे स्टार्टअप कंपनी। स्टार्टअप कंपनी जब शुरू होती है, ढेर सारे चैलेंजेस आ जाएंगे, ढेर सारे बग्स आ जाएंगे, ढेर सारी नेगेटिविटी आ जाएगी, ढेर सारे लोग नहीं मानेंगे, फिर भी यहाँ पे आगे बढ़ना होगा, यहाँ पे कमिटमेंट के साथ काम करना होगा, तभी जाके सक्सेस मिलेगा। तो आज के दिन तक वर्ल्ड में जितने भी कंपनीज है, सारे कंपनीज अपनी शुरुआत की जीरो से ही, हम भी शुरुआत किए जीरो से, आगे बढ़ेंगे तो इतना बड़ा जैसे यहाँ पे मार्केट चलेगा दोस्तों, मिलियन टर्नओवर से लेके बिलियन टर्नओवर तक एक स्टार्टअप कंपनीज यहाँ पे मार्केट कैपिटलाइजेशन कर रहे हैं। तो टेन लैक्स को हम कहेंगे मिलियन, हंड्रेड लैक्स को हम कहेंगे बिलियन। यहाँ billions of turnover startup companies generate कर रही हैं, सारे वर्ल्ड में छाई हुई हैं। दो हज़ार उन्नीस से पहले पेटीएम किसी को पता नहीं था, तो हम जैसो उस दौर में यूं समझते थे कि अगर मेरे पैसे कुछ जैसो इसमें डालेंगे, वैलेट में डालेंगे, क्या पता कोई ले जाए, क्या पता ये ट्रांसफर हो जाए या नहीं जाए, लेके भाग जाए, ऐसा हम जैसो सोचते थे दो हज़ार उन्नीस से पहले पेटीएम। तो उसके बाद जब नोटबंदी आ गई, नोटबंदी के बाद हमने पेटीएम को सीखा, हमने गूगल पे सीखा, हमने फोन पे सीखा। जिस तरह ये शुरुआत किए जीरो से, आज हम बड़ी आसानी के साथ पैसे ट्रांसफर कर रहे हैं। तो यही होता है स्टार्टअप कंपनी। जब शुरुआती दिनों में आपको जैसो ठीक सा नहीं दिखेगा, यानी इस तरह समझ लीजिए दोस्तों, एक बिल्डिंग होता है, बिल्डिंग जब आपको बनाना होता है, आप, आप जैसे पहले फाउंडेशन काम करेंगे, आप प्लिंथ लेवल तक जाएंगे, आप पूरा पहले खोदेंगे, तो जब अपीयरेंस आपका बुरा दिखेगा, तब आपको अंदर जाने के बाद जब हार्ड साइल आपको लगेगी, तब आप जाके प्लिंथ लेवल का काम करेंगे। उसके बाद फाउंडेशन काम हो जाएगा। फाउंडेशन काम होने के बाद आपको थोड़ा सा जैसो अच्छा सा समझ में आ जाएगा। उसके बाद फर्स्ट, फर्स्ट लेवल और सेकंड लेवल, थर्ड लेवल, जब बिल्डिंग के बिल्डिंग आप बनाते जाएंगे तब इमारत आपकी बनेगी। जब इमारत बनेगी, जब आप पेंटिंग करेंगे, जब आपको समझ में आ जाएगा कि ये थी स्टार्टअप कंपनी। तो उस स्टार्टअप कंपनी में आपका जैसे स्वागत है दोस्तों। यहाँ पे जिस प्लेटफॉर्म में आप जुड़े हुए हैं वो जिसे पैसों का समुंदर है, ढेर सारा पैसा यहाँ पे दो सेक्टर्स में है, एक है शेयर मार्केट और एक है एडवर्टाइजमेंट। तो एडवर्टाइजमेंट में मैं वर्ल्ड की जैसो ये आंकड़े पकड़ रहा हूँ, almost sixty six hundred and sixty two billion dollars of media spending in two thousand nineteen. तो मीडिया यहाँ पे six hundred and sixty two billion dollars, billion dollars यानी दोस्तों सौ लाख, यहाँ पे six sixty two into hundred यहाँ पे करिए तो आपको समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट अपकमिंग ईयर्स, आने वाले फ्यूचर में twenty twenty four, two thousand twenty four तक ये आंकड़ा चलेगा eight hundred and sixty five billion dollars तक। इतना बड़ा मार्केट कैपिटलाइजेशन है, इतना बड़ा दोस्तों यहाँ पे पैसों का समुंदर है। इस पैसों के समुंदर में हमने आज ही स्टेप रखा। दोस्तों आने वाले दिनों में जब हमारा रेवेन्यू जनरेट होगा तो ढेर सारा पैसा मिलेगा दोस्तों। यहाँ पे पैसों की बारिश होगी, उस पैसों की बारिश को हमें समझना है। तो यहाँ पे Jaa Lifestyle में हमें अलग अलग प्लेटफॉर्म्स है। एक है एडवर्टाइजमेंट देखना है, यानी एक छोटा सा टास्क दिया जाएगा, इस टास्क को हम कंप्लीट करेंगे तो हमें एक यूरो में पेमेंट मिलेगा। तो हम रेफरल इनकम भी करेंगे, अगर एक्स्ट्रा इनकम चाह रहे हैं दूसरों को रेफर करेंगे, रेफरेंस करने पे हंड्रेड परसेंट रेफरल इनकम। दोस्तों आज के दिन तक कौन सी भी company five percent, six percent, twelve percent referral income एक ही मरतबा दी, एक मरतबा रेफर करने पर ही आज के दिन तक मिला। बट ये वर्ल्ड की ऐसी कंपनी है जो आपको हंड्रेड परसेंट रेफरल इनकम देने वाली कंपनी है। तो आप जब आपका नेटवर्क बनाएंगे, नेटवर्क के माध्यम से भी आपको जैसे M L B income, monthly lifestyle bonus मिलेगा, तो आपको क्रिप्टो करेंसी पे इनकम मिलेगा, शेयर मार्केट से इनकम मिलेगा। आने वाला शॉपिंग पोर्टल है जो जैसे हम घर बैठे हुए हर चीज़ को हम मंगवाते हैं। हम अगर जा हम बाहर जाकर वेजिटेबल अलग से नहीं परचेज करेंगे, हम जाके फ्लेश अलग से परचेज नहीं करेंगे। जिस मार्केट में सारी चीज़ें हमें मिलती है उस सारी चीज़ों को खरीदने की हम कोशिश करेंगे। ये सारी चीज़ें मिलती है घर बैठे हुए ही, वही है ई कॉमर्स शॉपिंग पोर्टल। जो शॉपिंग पोर्टल हमारा आना वाला है, शॉपिंग पोर्टल आने के बाद दोस्तों और आपको जैसो दिखेगा कि Jaa Lifestyle क्या करेगा, कैसे हमारी ज़िंदगी चेंज होगी। तो दोस्तों इसमें आज हम मैं रोशनी डालूंगा क्रिप्टो करेंसी। तो क्रिप्टो करेंसी क्या चीज़ है, क्रिप्टो करेंसी को हमने क्या समझा, क्रिप्टो करेंसी से क्या हम पैसे कमा सकते हैं, क्यों क्रिप्टो करेंसी को लेके आज हर कोई डिस्कस कर रहे हैं। इवन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी आज के दिन क्रिप्टो करेंसी पे थर्टी परसेंट यहाँ पे टैक्स लगाई, वन परसेंट T D S, twenty nine percent यहाँ पे क्रिप्टो करेंसी का जैसो टैक्स लगाई। क्या है दोस्तों ये, चलिए देखते हैं। दोस्तों मैं पहले आपको एक बात क्लियर करना चाहता हूँ, थोड़े थोड़े अल्फाज क्लियर करूंगा, उसके बाद आगे ले जाऊंगा Zhaka Token के तरफ। तो उससे पहले दोस्तों ये जो क्रिप्टो करेंसी है, जनरली क्रिप्टो करेंसी दो तरीके के होती हैं, एक होता है बिटकॉइन और एक होता है आल्ट कॉइन। आज आप मार्केट के जैसो मार्केट में आप जाएंगे देखेंगे ऑनलाइन में, तो उसमें आपको अट्ठारह हजार क्रिप्टो करेंसीज मिलेंगे। अट्ठारह हजार क्रिप्टो करेंसीज में बिटकॉइन को छोड़ के जितने भी करेंसीज है सारे करेंसीज को कहेंगे आल्ट कॉइन्स, प्रत्याम्नाय कॉइन्स, अल्टरनेटिव कॉइन्स। बिटकॉइन तो शुरुआती वाला है, इसको छोड़ के जितने भी आपको दिखेंगे ये है अल्टरनेटिव कॉइन्स। अल्टरनेटिव कॉइन्स को ही आप कहेंगे शॉर्टकट में ए एल टी, आल्ट कॉइन कहेंगे। तो ये क्लियर हो गया दोस्तों, बिटकॉइन है, आल्ट कॉइन क्या है हमें पता हो गया। Next, based on generation crypto currencies तीन किस्म के हैं। तो जनरेशन के माध्यम से जिन्होंने शुरुआती की थी तो वो है बिटकॉइन। बिटकॉइन को हम मानेंगे फर्स्ट जनरेशन वाला क्रिप्टो करेंसी। तो इसको भी मेहनत की गई दोस्तों, इसे यूं ही नहीं बना गया दोस्तों, ये आसमान से बिटकॉइन नहीं टपका, यहाँ पे हवा में उड़ के हमारे पास बिटकॉइन नहीं आया। बिटकॉइन को लेके ढेर सारी कोशिश हुई, मेहनत हुई, ढेर सारे फेल्यूर्स मेरे, फिर भी यहाँ पे एफर्ट्स लगाए गए, मेहनत लगाई गई, यहाँ पे पेशेंस के साथ एक सुई के साथ काम करे, तभी जाके बिटकॉइन सक्सेसफुल हुआ। तो यही बिटकॉइन हमारा आता है फर्स्ट जनरेशन वाले में। नेक्स्ट, जो बिटकॉइन से भी बढ़िया वाला जो क्रिप्टो करेंसी बना वो है second generation crypto currency. Second generation crypto currency में इथीरियम आता है दोस्तों। तो इथीरियम जो आपको इमेज पे दिख रहा है, तो व्हाइट टी शर्ट पहने हुए हैं जो 19 साल उम्र वाले, रशिया के जैसो ऑरिजिन से पेरेंट्स इनको कनाडा ले जाके वहां से जैसो इनकी पढ़ाई की दोस्तों। तो ये है विटालिक बुटेरिन सर। तो विटालिक बुटेरिन सर 18 साल के उम्र में ही बिटकॉइन के व्हाइट पेपर को पढ़ना शुरू किया। जिस तरह आज हम Zhaka का वेबसाइट पढ़ते हैं, देखते हैं कि व्हाइट पेपर कहाँ है, तो जो डाटा है, जो इन्फॉर्मेशन है, वही है व्हाइट पेपर। इस व्हाइट पेपर को इन्होंने विटालिक बुटेरिन सर ने पढ़ा। आज भी हम पढ़ते हैं, बट इन्होंने ऐसा पढ़ा कि उस जिस चीज़ को उन्होंने पढ़ा उस चीज़ में ही इन्होंने चेंजेस करने चाहिए। इन्होंने कहा बिटकॉइन में, बिटकॉइन जो जैसो टेक्नोलॉजी पे काम करता है उस टेक्नोलॉजी पे हम यहाँ पे छेड़छाड़ी करेंगे और आने वाले दिनों में बिटकॉइन बढ़िया वाला चलेगा। तो ढेर सारे लोगों ने इन्हें रोका, तो इन्होंने हटके तो यहाँ पे इन द ईयर ऑफ 2015 में अपनी ओन एक ब्रांड बनाई, अपनी ओन ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी बनाई। तो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी बता, बताता हूँ दोस्तों आपको। जितने भी मैंने कहा आपको 18,000 क्रिप्टो करेंसीज हैं, सारे क्रिप्टो करेंसीज काम करना पड़ेगा। तो ये काम करने के लिए एक टेक्नोलॉजी की जरूरत पड़ेगी, वही है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी। तो जो बिटकॉइन के पास है उसको हम कहेंगे बिटकॉइन ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी। जो सेकंड जनरेशन वाले इथीरियम के पास है वो है इथीरियम वाला ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी। तो जो इथीरियम वाले ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को बनाया यही सर ने, जो आपको यहाँ पे दिख रहे हैं, मैं अभी इनको मार्क करूंगा, ये है विटालिक बुटेरिन सर। तो विटालिक बुटेरिन सर 19 साल के उम्र में ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के अंदर यहाँ पे एप्लीकेशंस लिखे, कंप्यूटर लैंग्वेज को इस्तेमाल करके एप्लीकेशंस लिखे। तो ये स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी में एप्लीकेशंस के माध्यम से यहाँ पे स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी। तो दोस्तों विटालिक बुटेरिन सर ने भी चार साल से पाँच साल कड़ी मेहनत की दोस्तों। कड़ी मेहनत के बाद ही यहाँ पे सेकंड जनरेशन वाला इथीरियम क्रिप्टो करेंसी बना। तो नेक्स्ट अभी हमें जरूरत है थर्ड जनरेशन वाला क्रिप्टो करेंसी जो आपको दिख रहे हैं यहाँ पे। तो ये जो चश्मा लगाए हुए हैं, शर्ट पहने हुए हैं, एक्सपीरियंस पर्सन लग रहे हैं, ये है चार्लेस हस्किंसन सर। तो ये चार्लेस हस्किंसन सर जो जैसो इनके साथ में काम करे, विटालिक बुटेरिन सर के साथ में काम करे चार्लेस हस्किंसन सर। तो चार्लेस हस्किंसन सर चाहते थे कि और भी सेकंड जनरेशन वाले में हम चेंजेस लाएं।